नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत olympic study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी लंबे टाइम के बाद में आज फाइनली रेलवे ntpc ने अपना आंसर की जारी किया है और काफ़ी सारे बच्चे अपना मार्क्स दे सकते हैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के। उनको गेस हो जाएगा कि हाँ उनका कितना अटैम्प्ट गया है और कितना उन्होंने रॉन्ग किया है, कितना उनका फाइनल रॉ मार्क्स आ रहा है। इस बेसिस पे एक्सपेक्टेड cut off क्या रहेगा, इस वीडियो में हम इसका डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो शॉर्ट में होने वाला है और डिटेल में चर्चा ना करते हुए मैं आपको एक एक ओवरव्यू दे दूंगा कि हाँ इतने मार्क्स अगर आप ला रहे हो तो कहीं ना कहीं आप सेफ जोन में हो, ठीक है। तो कैटेगरी वाइज और जोन वाइज सबका cut off वेरी कर सकता है, अलग-अलग हो सकता है, लेकिन मैं थोड़ा सा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन ना देते हुए एक हल्का सा ओवरव्यू दे दूं ताकि बहुत सारे बच्चे जो कंफ्यूज हैं और डाउट में जा रहे हैं कि उनके मार्क्स कितने हैं, क्या उनका CBT 2 में हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ताकि वो थोड़ा रिलैक्स हो जाए, ठीक है। सो आप ये जान लीजिए कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका अगर 60 नंबर से बासठ के बीच में आ रहा है, अगर 60 से बासठ के बीच में अगर आप ला रहे हो मार्क्स आपका आ, आ गया है, रॉ मार्क्स की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आप एकदम से सेफ जोन में हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका 60 भी आ रहा है या उनसठ आ रहा है तो भी आप कहीं ना कहीं सेफ जोन में हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपका कहीं ना कहीं फाइनल, अ, फाइनल में जो है, अ, नॉर्मलाइजेशन के बाद में कहीं ना कहीं आपका नंबर बढ़ेगा और उससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद में मैं बात करता हूँ ई डब्ल्यू एस का, तो ई डब्ल्यू एस का भी लगभग वही है अट्ठावन मार्क्स, ठीक है। ई डब्ल्यू एस वाले अट्ठावन मार्क्स मान के चलें कि अगर उनका अट्ठावन आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो सेफ जोन में है, ठीक है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं ओबीसी का, तो ओबीसी का भी लगभग वही अट्ठावन ही होने वाला है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा फेरबदल नहीं होने वाला है। तो ओबीसी वाले भी अगर अट्ठावन से साठ नंबर लाए हैं तो वो सेफ जोन में है, कोई दिक्कत नहीं है, इनका भी नंबर इंक्रीज हो जाएगा फाइनली। बात आती है ओबीसी की, तो ओबीसी लगभग बात आती है इसके बाद में एससी की, तो एससी का लगभग जो है बावन से पचपन के बीच में अगर इनका मार्क्स आ रहा है, ठीक है, बावन से पचपन के बीच में अगर इनका मार्क्स आ रहा है, मतलब मैं मिनिमम कहूँ तो मतलब लगभग अगर ये बावन नंबर ला रहे हैं तो कहीं ना कहीं इनका जो है, अ, SAFE SCORE माना जाएगा। नॉर्मलाइजेशन के बाद में इनका भी इंक्रीज नंबर हो जाएगा और, अ, कहीं ना कहीं फिर इनका नंबर इंक्रीज होगा फाइनली और इनका सिलेक्शन भी पक्का हो जाएगा। इसके बाद में, अ, बात आती है एसटी वगैरह की, तो एसटी वाले अगर फिफ्टी, फिफ्टी मार्क्स लाए हैं तो सिक्योर पे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों ये, अ, ब्रीफ इंट्रोडक्शन नहीं है, ब्रीफ कैलकुलेशन नहीं है, ये जस्ट मैं ओवर ओवर समझा रहा हूँ क्योंकि बहुत डिटेल में समझाऊंगा वीडियो तो बहुत लंबा हो जाएगा। अभी इस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप लोग चैनल से जुड़ जाइएगा ताकि आपको मैं ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे पाऊँ कैसे कैसे कहाँ कहाँ cut off कितना जाने वाला है। दोस्तों आप लोगों के नंबर कितने आ रहे हैं, आपने रॉन्ग अटैम्प्ट कितना लिया है, ये सारे आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा ताकि मैं एक एवरेज निकाल के और cut off को अच्छे से डिसाइड कर पाऊँ, अच्छे से कैलकुलेट कर पाऊँ, ठीक है। सो आप लोग चैनल से जुड़ जाइए और, अ, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद। देखिए दोस्तों, एक बात मैं मेंशन करना भूल गया, अ, मैं बता दूं कि जनरल कैटेगरी में अगर कोई बच्चा है और उसका लगभग बावन से पचपन नंबर आ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। आप जैसा कि मैंने बताया था कि ये एक्सपेक्टेड cut off है और जो मैंने बताया वो सेफ जोन की मैंने बात की है, लेकिन अगर कोई कैटेगरी जनरल से बिलोंग करता है और वो बावन से पचपन के बीच में उसने अटेम्प्ट किया है, उसका रॉ मार्क्स जो है लगभग वो आ रहा है, तो भी उसको बहुत ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद में हो सकता है फाइनली यहाँ वहाँ करके आ, उनका भी नंबर बढ़ जाए और वो भी निकल जाए। तो आपके चांसेस हैं, ऐसी बात नहीं कि आपके चांसेस बिल्कुल है ही नहीं है और आपका निकलेगा नहीं, तो चांसेस आपका भी बन रहा है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि बहुत ज़्यादा cut off, जैसे मैंने देखा कि जिन लोगों ने अभी तक पोल कराया है और उसमें जो बच्चों के cut off जा रहे हैं वो काफ़ी कम जा रहे हैं। मतलब इस तरह से जो उन्होंने बताया था कि हाँ सत्तर अटैम्प्ट किया है, अस्सी अटैम्प्ट किया है, फाइनली उनका जो रॉन्ग अटैम्प्ट वगैरह होकर नंबर काफ़ी कम हो जा रहा है। ये वीडियो मैं बाद में ऐड कर रहा हूँ क्योंकि मैंने इसके बाद में एनालिसिस किया और देख रहा हूँ कि काफ़ी ज़्यादा कम, काफ़ी ज़्यादा कम जो है रॉ मार्क्स निकल के सामने आ रहा है। तो मैं आपको बोल दूं कि अगर जनरल कैटेगरी से भी आप बिलोंग करते हो और आपने बावन से पचपन नंबर किया हुआ है तो कहीं ना कहीं आप सेफ जोन में हो सकते हो, इसमें डाउट नहीं है, ठीक है। सो आप लोग भी टेंशन मत लीजिएगा, टक्कर में सभी लोग हो, लेकिन हाँ जनरल कैटेगरी का अगर पचास नंबर से नीचे आ रहा है तो उसकी तो उस तो, तो उसके लिए चिंता का विषय हो सकता है। लेकिन अगर आप जनरल जनरल में जनरल से आते हो और आपने बावन अटेम्प्ट किया है और आपका सही लगभग रॉ मार्क्स जो है वो एक्यूरेट बावन नंबर आ रहा है, तो कहीं ना कहीं आप फाइट में हो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप CBT 2 पर फोकस करो या फिर अगर अदर एग्जाम्स जो भी आप प्रेजेंट टाइम में तैयारी कर रहे हो आप उसकी तैयारी करो। और दोस्तों मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि बहुत सारे बच्चों का पेट का एग्जाम अभी होने वाला है। अगर इस चीज़ को लेके, अगर ntpc नंबर को लेके वो टेंशन में आ जाएंगे तो कहीं ना कहीं उनका जो पेट का एग्जाम होगा वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित हो जाएगा। तो आज की रात आप लोग बस बहुत ज़्यादा सोचना नहीं और बहुत ज़्यादा इस पर कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है। जो मैंने बता दिया है वही वही लगभग आप मान के चलिए। मॉर्निंग में मैं आपको अपडेट कर दूंगा पूरे डिटेल में, पूरे ब्रीफ इंट्रो ब्रीफ इंट्रोड्यूस कर दूंगा आप लोगों को। तो चैनल से जुड़ जाइएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, ख्याल रखिएगा अपना।